इस वीडियो में हम बात करेंगे SYBCom semester 3 foundation course 3 का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस, और आपको पेपर पैटर्न भी मैं इसमें डिस्कस करूंगा, और रेगुलर कॉलेज का जो प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चंस पेपर है वो भी हम इसमें डिस्कस करेंगे, जिससे एटलीस्ट हम पास हो सकें। ये वीडियो देखने के बाद एक दो दिन में भी जो प्रैक्टिस किया तो भी आप पास हो सकते हो। कैसे लिखना है वो भी इस वीडियो में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके पहले मैंने इकोनॉमिक्स, बिजनेस लॉ और अकाउंट्स के वीडियोस ऑलरेडी मैंने अपडेट किए हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के। मेक श्योर आप लिंक जरूर चेक कर लीजिएगा, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं ऐड कर दूंगा सारे सब्जेक्ट्स के, और जो रिमेनिंग सब्जेक्ट्स है उसके भी वीडियो मैं अपडेट कर दूंगा, और ये जो PDF papers है उसके भी लिंक मैं वेबसाइट पे अपडेट कर दूंगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है, सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कोई भी पार्ट आप स्किप ना करें। ठीक है, ये आपका सब्जेक्ट कोड है, वो आप चेक कर सकते हैं। और काफ़ी लोगों का डाउट था कि सर हॉल टिकट कब आएगा, तो वो भी अपडेट हो जाएगा। हॉल टिकट आइडोल का 2 दिन पहले अपडेट होता है एग्जामिनेशन से। ठीक है, अब ये इसके सिलेबस है, टोटल कितने चैप्टर्स हैं, 7 चैप्टर्स हैं। अब यहाँ पे अलग अलग जो है क्वेश्चंस दिया गया है, ठीक है, अलग अलग सिलेबस में चैप्टर्स वाइज दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं टोटल 7 चैप्टर्स हैं। अब इसको पढ़ना कौन सा है और कौन सा नहीं पढ़ना है वो चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर पैटर्न के बेस पे। ठीक है, अब देखिए ये सिलेबस है, सिलेबस में सारे टॉपिक्स दिए गए हैं, कौन कौन से मॉड्यूल वाइज दिए गए हैं और कौन से फॉर्म में दिया गया है, A B C और डी फॉर्म में। ठीक है, अब ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, उसका इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, अब यहाँ पे मॉड्यूल वाइज, वो चैप्टर वाइज मत देखिएगा, मॉड्यूल वाइज देखिएगा। ठीक है, पार्ट 1 पार्ट, क्योंकि जो मॉड्यूल 4 है वो काफ़ी बड़ा है टॉपिक्स है उसके अंदर। ठीक है, ये मॉड्यूल 1 है। अब इसके ना हम लोग पेपर पैटर्न देखते हैं तो आपको ज़्यादा अब देखो यहाँ पे पेपर पैटर्न नहीं दिया है, बट I guess book के लास्ट में जो है पेपर क्वेश्चन पेपर दिया रहेगा। इवन पेपर पैटर्न नहीं दिया है तो क्वेश्चन पेपर डायरेक्टली दे दिया है, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन पेपर दिया फाउंडेशन कोर्स का, तो अगर आपको ये डाउट है कि क्या सर यही क्वेश्चन पेपर यूनिवर्सिटी के पेपर में आएगा, तो I will say no, guarantee नहीं है, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, बट आप इस पर फुल ट्रस्ट करके नहीं जा सकते हो कि यही सेम आएगा। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन नंबर 2 में कितने क्वेश्चंस हैं टोटल, आपको 2 क्वेश्चंस पूछेगा। ठीक है, अब ये दोनों में से कोई क्या करना रहेगा, आपको कोई एक अटेम्प्ट करना रहेगा, 15 मार्क्स के रहेंगे, तो हर मॉड्यूल से आपको 2 क्वेश्चंस रहेंगे और वो 2 क्वेश्चन में से क्या करना आपको एक कोई अटेम्प्ट करना होता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे ट्रिक क्या यूज़ कर सकते हो, जैसे A B C D form में दिया है तो आप ए और बी अगर आप कर लोगे तो दोनों में से एक क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। सर कैसे? अब देखिए इसमें कोई भी 2 क्वेश्चन दिया, 2 में से एक कर सकते हैं। अगर आपका सिलेबस में देखें तो जैसे मान लीजिए A B C D E F, अब इसमें जो है टोटल कितने हैं टोटल ई पॉइंट्स तक। अब इसमें क्या होगा, कोई दो क्वेश्चंस आपको पूछेगा तो आप दो क्वेश्चंस किसके बेस पे पूछेगा वो हम श्योर नहीं हो सकते हैं, ठीक है। बट एटलीस्ट ये कर सकते हैं कि जैसे मान लीजिए शेड्यूल कास्ट है, ठीक है, शेड्यूल ट्राइब है, फिर वुमेन एम्पावरमेंट और चिल्ड्रंस का है, और पीपल विद डिसेबिलिटीज़ का। अगर इसमें से आप तीन कर लेते हो तो तीन में से क्वेश्चन आपका कवर हो जाएगा। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो क्वेश्चन पूछा है ह्यूमन राइट्स शेड्यूल कास्ट के ऊपर पूछा है और डिसेबल पर्सन के ऊपर पूछा है। यही सेम चीज़ अगर हम लोग यूनिवर्सिटी के पेपर्स में जाके चेक करें, ठीक है, सेकंड क्वेश्चंस का ही, तो देखो ये वुमन के ऊपर पूछा है यहाँ पे, ठीक है, कौन सा वुमन वाला पूछा है, मतलब ये सी वाला पूछा है, ठीक है। फिर अगर हम लोग थोड़ा सा और नीचे आके देखें तो ऑप्शंस में क्या पूछा है, कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल राइट्स चिल्ड्रंस के रिगार्डिंग पूछा है। तो जैसे मैंने बताया कि आपको जो है अगर मान लीजिए आप कोई तीन कर लेते हैं, ठीक है, तो आपके एक क्वेश्चन कवर हो जाएंगे आराम से, एक क्वेश्चन आपका 15 मार्क का कवर हो जाएगा। या तो नीचे के तीन पढ़ लीजिए या ऊपर के तीन पढ़ लीजिए, है ना। वही ये एक पेपर है। अभी हम लोग दूसरा पेपर्स में भी चेक कर लेते हैं ताकि आपको और क्लियर हो जाए। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन पूछा, क्वेश्चन नंबर 2 में importance legal rights of women, again यहाँ पे वुमेन का पूछ लिया है। और फिर इसके बाद यहाँ पे जो है I guess ये required toward treatment elderly person, हाँ ये डिसेबल्स और एल्डरली पर्सन का है, मतलब ये वाला इसमें से एक तो वुमेन का पूछ लिया है और एक ये पीपल विद डिसेबिलिटीज़ का पूछ लिया है, जिसमें माइनॉरिटीज़, एल्डरली, ये सब। तो इसके लीगल राइट्स जो है, कॉन्स्टिट्यूशनल एंड लीगल राइट्स का जो है वो आप पढ़ सकते हो। तो इसमें से कोई भी आप तीन करोगे तो आपका दो कवर हो जाएगा, मतलब एक क्वेश्चन से एटलीस्ट कवर हो जाएगा, ठीक है। तो जो मैं बोल रहा हूँ वो चीज़ें ये पेपर्स को एनालाइज करके बता रहा हूँ, ठीक है, उसके बेस में बता रहा हूँ। अब जैसे मान लीजिए क्वेश्चन नंबर 3 है, अब इसमें दो क्वेश्चन पूछा है, तो अब जो है आप शेड्यूल अगर आपके सिलेबस के हिसाब से जाओगे तो कितना दिया इसमें, 4 दिया है, ठीक है, A B C D। अब इसमें से मान लीजिए आपने कोई दो कर लिया, जैसे मान लीजिए ए एंड बी आपने कर लिया, ठीक है। तो पहला वाला जो है disaster concept, disaster effort, general disaster है, human life, psychological, economical effect, ठीक है, डिजास्टर का इफेक्ट है, और relevant case study of environment disease. मान लीजिए आपने ए और बी ही सिर्फ पढ़ा, बाकी नहीं पढ़ा, ठीक है। तो अब हम लोग जो है इसमें पेपर्स में देख लेते हैं। देखिए मैन मेड डिजास्टर, तो फर्स्ट ए वाले पॉइंट पे क्वेश्चन पूछ लिया है, दूसरा ह्यूमन राइट्स के ऊपर पूछा है, ठीक है, तो ये दोनों से एक पूछ लिया। अब हम लोग यूनिवर्सिटी के पेपर में अगर हम लोग देखें जो ओल्ड क्वेश्चन पेपर है उसके हिसाब से देखिए यहाँ पे टाइप्स ऑफ डिजास्टर को पूछ लिया, जो सोशल मैन मेड और ह्यूमन लाइक नेचुरल डिजास्टर के ऊपर पूछा है, दूसरा ह्यूमन राइट्स एड्रेसिंग डिजास्टर। मतलब ये क्वेश्चन जो ए बी अगर आप कर लोगे तो उसमें से जो है आपके दो क्वेश्चन आराम से कवर हो जाएंगे। Let's see question number दूसरा हम लोग क्वेश्चन चेक करते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 3 का है I guess, yes this one.
Impact of flood human life का डिजास्टर से एक रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया है। दूसरा क्वेश्चन पूछा है डिजास्टर मिटिगेशंस के ऊपर पूछा है। तो मेरा ये कहना है कि जैसे मान लीजिए आप पूरा मॉडल वाइज पूरा पढ़ना ज़रूरी नहीं है, आप जो है उसमें से दो अगर आप करोगे तो बाकी ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, कवर हो जाएगा। अब मान लीजिए अगर आपको सेफ गेम खेलना है तो ए बी सी ये तीनों में से कोई, ये चारों में से कोई तीन कर लो आप, तो आपके दो क्वेश्चन या एक क्वेश्चन आराम से आपके पेपर में कवर हो जाएंगे। लेकिन ये ध्यान रखिए कि इसमें से ए वाले में जितना पार्ट है वो सब आप कवर करोगे, ठीक है। तीन टाइप के डिजास्टर वो पूरा कवर कर लो, ठीक है। ये केस स्टडी को ऑप्शन में डाल के बाकी सी और डी कर लो, ह्यूमन राइट्स के रिलेटेड और डीलिंग विद डिजास्टर्स के लिए। तो इसमें मिटिगेशन वाला आ जाएगा, प्रिवेंशन रिलीफ वाला आ जाएगा। तो मेरे हिसाब से कौन सा करोगे आप, ए वाला करोगे और सी वाला करोगे, और अगर आपको और टाइम है तो आप डी वाला कर सकते हो। तो अगर आप ये ए और डी कर सी करते हो, बी को नहीं करना है, तो फिर आप आराम से जो है आपका एक क्वेश्चन जो 15 मार्क का है वो कवर हो जाएगा। I hope you clear with this, ठीक है। अब मान लीजिए कि और दूसरा, अब जैसे मॉड्यूल वाइज अगर हम लोग थर्ड मॉड्यूल में जाते हैं, अब थर्ड मॉड्यूल में अगेन देखिए कितना दिया, A B C D form में दिया, ठीक है। अब मैंने क्या बोला, जैसे मान लो ए कर लिया आपने और बी कर लिया, तो क्या है, principles and characters of science as empirical theoreticals validating knowledge, और ये ancient cultures, classical era, middle age. अब इसमें हम लोग क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन पेपर में अगर देखोगे तो यहाँ बिबिंग और difference between the science and technology है, दूसरा comment a barrier, effective communications और this, okay ये वाला क्वेश्चन है कि I guess ये, ओके this वाला साइंटिफिक डेवलपमेंट, तो ये वाला ए वाला है और ये बी वाला है। अब अगर हम लोग और दूसरे क्वेश्चन पेपर में देखें तो यहाँ पे I guess ये तो साइंस is a knowledge वाला पूछा है, और एक discuss the positive negative impact of technology. तो आप कोई भी जैसे मान लीजिए दो करते हो, ठीक है, तो या तीन कर लो आप सेफ्टी के लिए अगर करना है, तो भी क्या हो जाएगा आपका ए बी में से तो आराम से 15 मार्क का कवर होना चाहिए। मेरा जो एक पेपर पैटर्न है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब देखो इसमें ही अगर हम लोग पेपर में ही देखें तो क्वेश्चन नंबर 4 में देखो दिया गया है, ठीक है, एज you can see कि about the development of science in ancient cultures and classical era. तो मैंने बताया कि ए वाला पार्ट में से क्वेश्चन पूछ लिया, ठीक है, क्लासिकल एरा वाला, ठीक है। अब उसके बाद जो है अगर हम लोग second question positive and negative impact of modern technology life, ठीक है, तो ये यहाँ पे जो है मॉडर्न टेक्नोलॉजी I guess ये डी वाले में है, ये डी वाले में पूछा है। तो डिपेंड्स है कि आप कौन सा करते हो, कोई भी आप दो या ज़्यादा ज़्यादा तीन कर लो। और ये सारे टॉपिक्स पढ़ने के लिए नहीं है, समझने के लिए हैं। अगर आप कर लोगे समझ के तो फिर आपका फ़ायदा होगा, अगर आप याद करते बैठोगे रट्टाफिकेशन तो कोई फ़ायदा नहीं है, आप समझ लो और लिख लो, ठीक है। अब इसमें part A, part B, part C है, तो पार्ट ए कर लो तो आपका एक क्वेश्चन आराम से कवर हो जाएगा। जैसे मान लीजिए कम्युनिकेशन के ऊपर आप सारे टॉपिक कर लो, ठीक है, तो आपका कम्युनिकेशन के ऊपर एक क्वेश्चन आराम से कवर हो जाएगा। इसका PDF मैं दे दूंगा, ठीक है। बाकी बुक में एक जो दिया है इसको भी आप पढ़ाई कर सकते हो। So what is communication, explain advantage, verbal limitation. तो कोई भी जो है आप पार्ट ए कर लीजिएगा, पार्ट बी कर लीजिएगा, at least part 1 part B तो आप कर ही लीजिएगा, ठीक है। तो आपका एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन कवर हो जाएगा आराम से, ठीक है, ये ए वाले पार्ट पे। तो जो मैंने बोला है वो वीडियो को आप पॉज कीजिए और वापस से देखिए और ये सेम ट्रिक यूज़ कीजिए पढ़ने के लिए इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के लिए, ठीक है। सो I am sure कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड थोड़ा शेयर कर देना यार अगर आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगा तो, क्योंकि ये चीज़ें जो है हम जब पढ़ते हैं तो समझ में नहीं आता, ब्लाइंडली हम लोग कुछ भी पढ़ लेते हैं। बट अगर आप ये ट्रिक यूज़ करोगे तो आपको पता है कि कौन सा चैप्टर्स आपको पढ़ना है, कौन सा चैप्टर्स आपको नहीं पढ़ना है। मतलब आप 4 चैप्टर पढ़ के भी जो है 75 में से 20 या 30 मार्क्स आप ईजिली स्कोर कर सकते हो। 30 मार्क्स तो आप ईजिली आपको आ जाएगा, ठीक है। बाकी आप हायर अगर आप लिखोगे बहुत अच्छे से, क्योंकि पढ़ना ही सब कुछ ज़रूरी नहीं होता है, पढ़ लिए और फिर लिख नहीं पाए तो उसकी गारंटी कौन लेता है, राइट। तो पढ़ो और साथ में लिख के प्रैक्टिस करो ताकि एग्जाम में भी लिख के आओ, ठीक है। सो ये पेपर्स जो है मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी के सब्जेक्ट्स भी आपको मिल जाएंगे, ओके। अगर आपके कुछ फीडबैक होगा, आपका कुछ सुझाव होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा ताकि दूसरे स्टूडेंट्स और मुझे भी जो है आपसे सीखने को मिले, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।